जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आज की एक नई वीडियो में। दोस्तों, यदि आपने कक्षा दस में संस्कृत विषय लिया है तो आज की वीडियो आपके लिए बेहद इंपॉर्टेंट होने वाली है, क्योंकि इस वीडियो में जीमूतवाहन का चरित्र चित्रण बताऊंगा जो कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और बोर्ड एग्जाम की दृष्टि से, ठीक है। ये चार अंक का आपके पेपर में आएगा, तो पूरा वीडियो बहुत ही ध्यान से देखिएगा और मैं आपको एकदम सिंपल शब्दों में समझाऊंगा। आप लोग एक बार इस वीडियो को ध्यान से देख लेंगे ना तो इनका चरित्र चित्रण आपको बहुत ही बेहतरीन तरीके से समझ में आ जाएगा, एक भी डाउट आपके मन में नहीं रह जाएगा, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं और आपको बताते हैं किस तरीके से इनका चरित्र चित्रण आपको बोर्ड एग्जाम में लिखना है। तो देखिए दोस्तों, सबसे पहले आपको ऐसे ही हाईलाइट हेडिंग लिखना है, लेकिन लाल स्केच या फिर नीले स्केच का उपयोग आपको बोर्ड एग्जाम में नहीं करना है। वहाँ पे आप करना चाहते हैं तो काले स्केच का उपयोग कर लें या फिर काले पेन से आप लिखें, सबसे बेस्ट, ठीक है। अब आपको पहली हेडिंग डालना है परिचय। पहली पहली हेडिंग आपकी परिचय रहेगी। उसके बाद लिखेंगे जीमूतवाहन जीमूत केतु का पुत्र है। किसका पुत्र है? जीमूत केतु का पुत्र है। वह विद्याधर जाति का है, ध्यान देना। उसकी पत्नी का नाम मलयवती है। तीन चीज हो चुका है। वह स्वभाव से ही करुणापूर्ण, करुणापूर्ण माने दयालु और परोपकारी है। परोपकारी मतलब दूसरों की सेवा करने वाला, दूसरों का उपकार करने वाला। यानी कि जीमूतवाहन जीमूत केतु का पुत्र है, वह विद्याधर जाति का है, उसकी पत्नी का नाम मलयवती है, वह स्वभाव से ही करुणापूर्ण और परोपकारी है और उसके चरित्र की विशेषताएं इस प्रकार हैं। ऐसा आप लोग लिख देंगे, ठीक है। देखिए आप लोगों को ऐसे ही लिखना है सेम टू सेम जैसे मैं बता रहा हूँ। अब आपको दूसरी हेडिंग डालना है माता पिता का भक्त। इसमें लिखेंगे जीमूतवाहन अपने माता पिता का भक्त है, वह उन्हें दुखी नहीं देखना चाहता है, घायल होने पर भी वह उनका सम्मान करने के लिए उठता है। इससे पता चलता है कि वह अपने माता पिता का परम भक्त है, ठीक है। अब देखिए आप लोग इस कहानी में आपको ये थोड़ा अजीब सा लग रहा होगा कि भाई वो घायल क्यों है, क्यों वो सम्मान करने के लिए कब उठा, क्यों उठा। तो आप लोगों को ये इसलिए डाउट हो रहा है क्योंकि आप लोगों ने इस चैप्टर की थ्योरी नहीं पढ़ी है। तो आप लोगों को करना क्या है, यूट्यूब पे जाना है इस वीडियो को देखने के बाद, ठीक है। सर्च करना है कारुणिको जीमूतवाहन पूरी कहानी का सारांश, ठीक है। ऐसा आप सर्च करेंगे तो मात्र चार से पाँच मिनट की वीडियो मिल जाएगी जिसमें ये पूरी कहानी का सारांश आपको वहाँ पे बताया रहेगा। तो उसको आप देख लेंगे तो पता चल जाएगा कि जीमूतवाहन को कैसे घायल हुआ, जीमूतवाहन कैसे, क्या उसके साथ घटना घटी, आपको पूरी जानकारी मिल जाएगी, जिससे ये चरित्र चित्रण आपको बहुत ही सिंपल तरीके से याद हो जाएगा। अब तीसरी हेडिंग आपको डालना है दयावान। इसमें लिखेंगे जीमूतवाहन स्वभाव से दयालु है, वह किसी के कष्ट को देख नहीं पाता। शंखचूड़ की माँ का विलाप सुनकर वह स्वयं वध स्थल पर पहुंच जाता है और उसे मृत्यु से बचा लेता है, ठीक है। अब ये कब की कहानी है, कहाँ से ऐसे लिख दी गई है, जब तक आप लोग चैप्टर का सारांश नहीं समझेंगे तो ये समझ में नहीं आएगा, या फिर आपके रटने की शक्ति ज़्यादा है तो आप ऐसे ही रट लीजिए। कहानी जानने से आपको मैं यही बताना चाहता हूँ कि आप कहानी जान लेंगे तो चीज़ें आपको ज़्यादा आसान लगने लगेंगी और बहुत ही सिंपल तरीके से याद हो जाएंगी, एक कहानी की तरह, ठीक है।
अब यहाँ पे आपको अगली हेडिंग डालना है विनम्र। इसमें लिखेंगे जीमूतवाहन विनम्र और सदाचारी है, वह सभी के साथ विनम्रता का व्यवहार करता है, वह अपने व्यवहार से किसी को किसी भी प्रकार का कष्ट देना नहीं चाहता है। इसके, इससे उसके विनम्र होने का प्रमाण मिलता है। अब आप में से काफ़ी ज़्यादा लोग कहते हैं भैया आप हमें स्क्रीनशॉट लेने का मौका नहीं देते, तो यार ले लो स्क्रीनशॉट, ठीक है। ये दूसरा स्क्रीनशॉट और ये रहा आपका तीसरा स्क्रीनशॉट, ठीक है। अभी बचा हुआ है, आगे अगले पेज पे चलते हैं, ठीक है। तो दोस्तों हम आ चुके हैं नए पेज पे। यहाँ पे आपको हेडिंग डालना है निडर एवं साहसी। इसमें लिखेंगे जीमूतवाहन एक निडर व्यक्ति था। गरुड़ के भक्षणार्थ, गरुड़, गरुड़ के भक्षणार्थ मतलब वो जानता था कि गरुड़ उसको खा डालेगा, फिर भी वहाँ पर जाने के लिए वह तनिक भी विचलित नहीं होता है। इससे पता चलता है कि वह निडर था और साहसी था। वह गरुड़ को अपने रक्त और मांस से संतुष्ट होने के लिए कहता है। इससे सिद्ध होता है कि वह एक निडर एवं साहसी था, ठीक है, साहसी व्यक्ति था। अब देखिए आपको निष्कर्ष हेडिंग डालना है। इसमें लिखेंगे इस प्रकार हम कह सकते हैं कि जीमूतवाहन एक, अब अभी तक आपने जितनी हेडिंग डाली है सबको कामा लगा लगा करके लिखना है कि जीमूतवाहन एक मातृ पितृभक्त, दयावान, विनम्र एवं निडर एवं साहसी प्रकृति का सर्प था, ऐसे आपको लिखना है, ठीक है। इस तरीके से अगर आप पूरा लिखेंगे ना तो कोई भी आपका एक भी अंक नहीं काटेगा, मैं ये गारंटी के साथ कहता हूँ। साथ ही वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक करना, दोस्तों के पास शेयर करना। ऐसे ही मैंने बहुत सारे जो जो इंपॉर्टेंट हैं आपके बोर्ड एग्जाम की दृष्टि से अपने चैनल पे चरित्र चित्रण अपलोड कर रखे हैं, तो जाइए देखिए और जल्दी से तैयार कर लीजिए। तो चलिए दोस्तों, मिलेंगे आप सभी के साथ अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।